Hello everyone, welcome back to my channel. आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। तो ये मैं बर्थडे के लिए रेडी हो रही थी और मैं मतलब वीडियो बना रही थी तो पीछे गाना इतना चल रहा था तो इसीलिए मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ ताकि कॉपीराइट ना आए। और मैंने सेल्फ़ मेकअप किया है, कैसा मेकअप किया है मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। मैं अक्सर मेकअप के पैसे जो है ना बचा लेती हूँ क्योंकि मुझे पार्लर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इतना परफेक्ट मेकअप तो आता ही है, जो कोर्स किया उसका कुछ तो फ़ायदा होता ही है। भले दूसरों का नहीं करती हूँ लेकिन खुद का तो कर ही लेती हूँ। <laughs> और सेल्फ़ हेयर स्टाइल, सेल्फ़ जो है मेकअप और ड्रेस कैसा लग रहा है मुझे कमेंट में ज़रूर बताना आप सभी। Hello everyone, welcome back to my channel. तो birthday vlog में आप सभी का स्वागत है। मेरे हस्बैंड का बर्थडे था और ये मैंने छोटा सा सरप्राइज़ जो है दिया था हस्बैंड को। तो यहाँ पे ज़बरदस्ती हमने केक कट करवाया था क्योंकि हस्बैंड को जो है बर्थडे मनाने का बिल्कुल मन नहीं था। तो फिर भी मैं और मेरा बेटा जाके केक लेकर आए थे चुपके से और केक जो है कट करवाया था हमने। बर्थडे वाले दिन ही केक कट करवाया था घर पे शाम को। और उसके बाद हम आ, मैं लेके गई थी रेस्टोरेंट उनको। तो उनको कुछ भी आइडिया नहीं था। मैंने छोटा सा सरप्राइज़ दिया था उनको मेरी तरफ से क्योंकि मुझे पता था कि उनका बर्थडे मनाने का बिल्कुल भी मन नहीं था, लेकिन फिर भी उनको खुश करने के लिए कि उनके चेहरे पे थोड़ी सी स्माइल आ जाए, थोड़ी सी खुशी मिल जाए। तो बस कुछ इस तरीके से birthday vlog मनाया। मैं क्या बताऊं गाइज़ आप लोगों को, मैं इतना ज़्यादा परेशान हूँ, इतना ज़्यादा मैं इस समय डिप्रेशन में हूँ कि मैं आप लोगों को अपने जो दिल की बात है ना वो भी नहीं बता सकती हूँ। तो ये नज़ीर रेस्टोरेंट है, बहुत ही बड़ा, काफ़ी यहाँ का एम्बियंस वगैरह जो है ना बहुत रिच है। और न, नज़ीर जो है एक फेमस ब्रांड भी है। तो यहाँ पे गए थे, लेकिन इससे पहले जो है मैं जोका कोडियाल लेके गई थी हस्बैंड को, वो भी एक ब्रांड है जोका कोडियाल। वहाँ पे हस्बैंड को जो है पसंद नहीं आया क्योंकि अंदर का सारा बुक था, सारा फुल था। तो बाहर हमें मतलब जो ओपन एरिया था उसमें बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही थी, तो हस्बैंड ने बोला नहीं यहाँ पे नहीं। तो फिर वहाँ का कैंसिल करके फाइनली नज़ीर में ही मैं लेकर आई। और यहाँ का खाना, एम्बियंस वगैरह, डेकोरेशन, साफ़ सफाई इतनी अमेजिंग है ना कि यहाँ पे आप घंटों बिता सकते हो। और यहाँ का फूड मतलब बहुत ही अमेजिंग होता है। एक तो बहुत ही जो प्राइस है ना वो भी ठीक है अदर रेस्टोरेंट से। और तो यहाँ पे हमने वो खाना वगैरह ऑर्डर किया था, तीन लोग थे तो तीनों लोगों के हिसाब से ऑर्डर किया था। और आज जो है मुझे अपने बेटी की बहुत याद आ रही थी।
परेशानी इतनी है ना गाइस कि मैं आप लोगों को बता नहीं सकती हूँ। मैं हमेशा बोलती हूँ कि सुख के साथी बनने के लिए तो भतेरे लोग आ जाते हैं, लेकिन जब दुख होता है ना तो कोई आप, आपको पूछने वाला भी नहीं होता है। और अपनी दुख, अपनी परेशानी शेयर करके मतलब कुछ हासिल भी होने वाला नहीं है, फिर भी लोग मुंह बना के यूँ ही बोल देंगे कि तुम्हारी अपनी खुद की परेशानी है, अपने आप झेलो। तो बस कुछ चीज़ें निभाने के लिए तो लोग बहुत याद दिलाते हैं कि ये चीज़ निभाओ, वो चीज़ निभाओ, ऐसे करो, वैसे करो, लेकिन जहाँ दुख आता है ना कोई पूछने वाला नहीं है। अब हज़ारों बार बता के देख लिया है। आज अगर हमारे पास रहने को घर नहीं होगा, खाने को खाना नहीं होगा, तो यकीनन गाइज़ आप लोग विश्वास करना या फिर मुझे कमेंट में बताना कि मैं सच कह रही हूँ कि झूठ कह रही हूँ। कोई भी एक जन भी नहीं आएगा, कितना सगे से सगा खास भी होगा ना, कोई एक जन भी नहीं आएगा। और लोग भागेंगे और कि ये कहीं हमसे पैसे ना मांग ले, कहीं उधार ना मांग ले, कुछ ऐसा ना हो। तो ऐसे ऐसे लोग दुनिया में भरे पड़े हैं कि मैं आप लोगों को बता नहीं सकती हूँ अपने दिल की बात, अपनी परेशानी कि मैं इस समय जो है ना किस दौर से गुज़र रही हूँ, किस परेशानी से गुज़र रही हूँ। फिर भी आप लोग मेरे चेहरे पे हमेशा स्माइल ही देखोगे, क्योंकि मैंने ज़िंदगी में ना एक चीज़ सीखा है। ये जोका कोडियाल है जहाँ पहले मैं लेके गई थी, पसंद नहीं आया तो इसलिए यहाँ का एम्बियंस आप लोग देख लो कितना खूबसूरत है। ये भी काफ़ी महंगा रेस्टोरेंट है जोका कोडियाल, यहाँ के फूड बहुत एक्सपेंसिव होते हैं। तो ये यहाँ पे आई थी तो ये देखिए यहाँ पे पूरा बुक था, किसी का बर्थडे पार्टी सेलिब्रेशन था, तो इसलिए हमें यहाँ से रिटर्न होना पड़ा। फिर हम नज़ीर में चले गए थे। तो वही मैं बता रही हूँ कि आ, कोई भी इंसान ना आपको पूछने वाला नहीं है। और बहुत बार ऐसा हुआ है कि अपने दुख परेशानी जब हम हम रिश्ते रखते भी हैं ना लोगों से, अपने दुख परेशानी बताते हैं ना, तो भी कोई निभाने के लिए नहीं आता। लेकिन बस अगर हमारे पास है तो बस ये होता है कि हाँ ये बंदा कर दे, ये बंदा मतलब ये जो पल है ना, ये जो मेरे ऊपर परेशानी आई है ना, इस दुख को ना मैं कभी भूल नहीं सकती हूँ। और बल्कि मैं खुश हूँ, ठीक है, क्योंकि ये दुख जो है ना, मुझे इस दुख में ही मेरे हस्बैंड को एहसास मिलेगा, बहुत सारी चीज़ों का एहसास मिलने वाला है, जो मैं उनको हमेशा कहती हूँ, वो मेरी बात नहीं सुनते हैं, अपने मन की ही करते हैं। उनको आने वाला वक्त भी थोड़ा समझा देगा कि क्या चीज़ करना चाहिए इंसान को, क्या चीज़ नहीं करना चाहिए। और मैंने अपना काम शुरू करने का फ़ैसला किया है, इसलिए मैं सारे काम को ना सारे जो मिक्सअप हो गए थे सारे उसको मैं सही करूँगी। चलो गाइज़, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियोज़ में। Bye bye.